जय श्री हरि। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। कल है Mother's Day. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे धर्म ग्रंथों की आठ आदर्श माताओं के बारे में। किसी ने जंगल में तो किसी ने आश्रम में पाला अपनी संतानों को। शुरू करते हैं वीडियो। हर साल मई माह के दूसरे रविवार को Mother's Day मनाया जाता है। इस बार 14 मई यानी कि कल Mother's Day मनाया जाएगा। हिंदू धर्म में माताओं के लिए कोई दिन निश्चित नहीं है, क्योंकि माता के बिना तो कोई दिन होता ही नहीं है। हिंदू धर्म ग्रंथों में माता को भगवान से भी अधिक पूजनीय बताया गया है। हमारे पुराणों में कई ऐसी माताओं के बारे में वर्णन है जिन्होंने अभावों में रहकर भी अपनी संतान का पालन इस तरह से किया कि वे समाज में एक आदर्श के रूप में देखे जाते हैं। माता कौशल्या ने श्री राम को बनाया मर्यादा पुरुषोत्तम। भगवान श्री राम की माता कौशल्या के बारे में कौन नहीं जानता। ये रामायण के प्रमुख पात्रों में से एक थीं। उन्होंने अपने पुत्र श्री राम का पालन इस तरह से किया कि आज भी संसार में उन्हें मर्यादा पुरुषोत्तम के नाम से जाना जाता है। माता कौशल्या का अपने पुत्र राम के प्रति असीम स्नेह था। जब माता कौशल्या को पता चला कि उनके पुत्र को चौदह वर्ष के वनवास पर भेजा जा रहा है तो पहले तो वो बहुत दुखी हुई, लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि पिता की आज्ञा का पालन करना ही पुत्र का धर्म होता है। कौशल्या माता ने पुत्र से बिछड़ने के बाद भी धर्म के मार्ग को नहीं छोड़ा। दूसरी है माता सीता। देवी सीता ने वन में रहकर भी दिखाया अपने पुत्रों को धर्म का मार्ग। रामायण में माता कौशल्या के बाद यदि किसी माता का नाम आता है तो वे भगवान श्री राम की पत्नी सीता हैं। देवी सीता ने हर रूप में मर्यादा का पालन किया, चाहे वो बहू के रूप में हो, पत्नी के रूप में हो या माता के रूप में। जब देवी सीता का श्री राम ने त्याग कर दिया तो उस समय उन्होंने महर्षि वाल्मीकि के आश्रम में रहते हुए लव कुश को जन्म दिया। जब ये दोनों बड़े हुए तो उन्हें धर्म के मार्ग पर चलने की शिक्षा दी। देवी सीता ने वन में रहते हुए भी अपने पुत्रों को हर वो शिक्षा प्रदान की जो राजकुमारों को मिलनी चाहिए थी। तीसरे नंबर पर हैं माता यशोदा। माता यशोदा ने श्री कृष्ण रामायण के बाद महाभारत ग्रंथ लिखा गया, जिसमें उल्लेख है श्री कृष्ण के जन्म का। भगवान श्री कृष्ण को जन्म भले ही देवकी माता ने दिया है, लेकिन उनकी माता के रूप में सबसे पहले यशोदा माँ को ही याद किया जाता है। यशोदा माँ ने अपना संपूर्ण स्नेह श्री कृष्ण पर लुटा दिया। यशोदा माता के लिए कहा जाता है कि जन्म देने वाले से पालने वाला ही बड़ा होता है।
यशोदा माता ने बलराम के पालन पोषण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जो रोहिणी के पुत्र और सुभद्रा के भाई थे। फोर्थ नंबर पर आती हैं माता कुंती। कुंती ने सभी पुत्रों को एक समान शिक्षा दी। पांडवों की माता कुंती महाभारत के प्रमुख पात्रों में से एक थीं। युधिष्ठिर, भीम व अर्जुन कुंती के पुत्र थे, जबकि नकुल और सहदेव राजा पांडु की दूसरी पत्नी माद्री की संतान थे। कुंती ने कभी भी अपने पुत्रों और माद्री के पुत्रों में अंतर नहीं किया। राजा पांडु की मृत्यु के बाद अभावों के रहते हुए भी कुंती ने अपने पुत्रों को श्रेष्ठ शिक्षा दी, वह धर्म पथ पर चलते रहने के लिए प्रेरित किया। पांचवें नंबर पर जानते हैं शकुंतला के बारे में। शकुंतला ने अपने पुत्र को बनाया चक्रवर्ती सम्राट। शकुंतला ब्रह्मर्षि विश्वामित्र व अप्सरा मेनका की पुत्री थी। इनका विवाह चक्रवर्ती राजा दुष्यंत से हुआ था। शकुंतला के पुत्र का नाम भरत था। भरत के ही नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा। भरत का बचपन अपनी माता के साथ जंगल में बीता। राजा दुष्यंत के बाद भरत राजा बने। भरत ने अनेक देशों को जीतकर उन्हें अपने राज्य में मिला लिया, इसीलिए उन्हें चक्रवर्ती सम्राट की उपाधि दी गई। नेक्स्ट है माता देवहूति। माता देवहूति ने पुत्र से ही पाया ज्ञान। धर्म ग्रंथों में जब भी माताओं का वर्णन आता है तो इसमें कपिल मुनि की माता देवहूति का नाम भी जरूर आता है। भगवान विष्णु के पांचवें अवतार कपिल मुनि इन्हीं के पुत्र थे। कपिल मुनि ने सबसे पहले अपनी माता देवहूति को ही सांख्य दर्शन का उपदेश दिया था। यही ज्ञान सांख्य दर्शन कहलाया। सांख्य दर्शन षठ दर्शन में सबसे प्राचीन है। इसका उल्लेख प्रत्यक्ष तौर पर भगवत गीता में भी है। नेक्स्ट कयाधु। कयाधु ने पुत्र प्रहलाद को बनाया परम भक्त। भक्त प्रहलाद की माता का नाम कयाधु था। ये भगवान विष्णु की परम भक्त थीं। जब प्रहलाद गर्भ में था तब इन्होंने नारद मुनि के मुख से भगवान विष्णु की महिमा का वर्णन सुना था। माता के गुणों से प्रभावित होकर ही भक्त प्रहलाद भी भगवान विष्णु की उपासना करने लगे। प्रहलाद की रक्षा के लिए स्वयं भगवान विष्णु को नरसिंह अवतार लेना पड़ा। नेक्स्ट है माता सुनीति। माता सुनीति ने बालक ध्रुव को दिया भक्ति का ज्ञान।
बालक ध्रुव के बारे में तो हम सभी जानते हैं। इनके पिता का नाम उत्तानपाद था। उनकी दो पत्नियां थीं, सुनीति और सुरुचि। ध्रुव सुनीति के पुत्र थे। एक बार सुरुचि ने बालक ध्रुव को राजा उत्तानपाद की गोद से उतार दिया और यह कहा कि ये मेरे गर्भ से पैदा होने वाला ही गोद और सिंहासन का अधिकारी होगा। तब ये बात बालक ध्रुव ने अपनी माता सुनीति को बताई। तो माँ ने उसे भगवान की भक्ति के माध्यम से ही लोक परलोक के सुख पाने का रास्ता सुझाया। बालक ध्रुव की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु ने उसे ध्रुव लोक ही प्रदान कर दिया, और जिसे हम रोज रात को अपने घर की छत से भी देख सकते हैं। आकाश में सबसे तेज चमकने वाला तारा ही ध्रुव है, वही ध्रुव लोक है। तो कैसी लगी आपको ये कथाएं?